नमस्कार दोस्तों, मैं Rajesh Inaniyan आपका स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल INANIYAN EDUCATION में। आज हम इस वीडियो में 1st grade vacancy 2018 की एग्ज़ाम डेट से संबंधित हम जानकारी लेंगे। जैसा कि आप सभी को पता है कि आरपीएससी जो एग्ज़ाम डेट है 3 से 13 जनवरी को है। इसी के विरोध में जो आंदोलन है वो तेज़ गति से और उग्र आंदोलन की तरफ बढ़ रहा है, जो कि आप जयपुर में देख रहे हैं। लगातार इसका update आपको यूट्यूब और फेसबुक पर मिल रहा है। इस वीडियो में हम आरपीएससी से जो जानकारी जुटाई है वो साथ ही आंदोलन से क्या जानकारी है और मेरी राय में क्या एग्ज़ाम आगे बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा, इससे संबंधित आपको इस वीडियो में जानकारी मिलेगी। इससे पहले मैंने 2-3 वीडियो जो डाल रखे हैं rpsc update के नाम से, और ये मेरा तीसरा चौथा वीडियो है जिसमें आपको 1st grade vacancy से संबंधित update दी जा रही है। साथ ही एक सही और ऑथेंटिक सूचना पाने के लिए आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आरपीएससी द्वारा क्या update प्राप्त हो रही है। तो आपको पता है कि जो 1st grade की संबंधित मैंने पिछले वीडियो डाला था जिसमें आरपीएससी द्वारा जो प्रोसेस था वो तेज़ गति से चल रहा था और जो सेंटर से संबंधित उनकी जो कार्रवाई थी वो चल रही है। अब जो कुछ सूचनाएँ मिली है उसके अनुसार आरपीएससी की जो कार्यप्रणाली है वो कुछ धीमी हुई है और जो 1st grade vacancy संबंधित आपको पता है कि आंदोलन से होने के बाद एक 3 सदस्यीय समिति गठित हुई है और उसके निर्णय के बाद ही जिस डेट में क्या होगा आगे बताया जाएगा। तो उस हिसाब से इसमें जो कार्यप्रणाली थोड़ी धीरे हुई है। और आंदोलन की बात यह है कि आंदोलन अब भी जारी है और साथ ही जो 3 स्तरीय कमेटी है वो भी गठित हो चुकी है और जल्दी उनका जो निर्णय है वो भी आ जाएगा, जिससे कि पता चलता है कि एग्ज़ाम से संबंधित जो बाहर बैठे अभ्यर्थी हैं उनकी संख्या देखकर ऐसा लगता है कि उनके विपरीत जो निर्णय है वो नहीं आएगा, क्योंकि अगर विपरीत निर्णय आता है तो कुछ भी संभव हो सकता है। बाहर अभ्यर्थियों की संख्या बहुत ज़्यादा है, इस कारण से उनको देखते हुए उन्हीं के अनुसार निर्णय लेने की संभावना ज़्यादा बनती है। एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि एग्ज़ाम डेट आगे बढ़ने के बहुत ही ज़्यादा चांस हो गए हैं, क्योंकि जिस प्रकार से धरना चल रहा है और काफ़ी दिनों से चल रहा है, इसको देखते हुए ये जो सरकार है इसको झुकना पड़ेगा और ये जो एग्ज़ाम डेट है इसको आगे बढ़ाने की प्रक्रिया हो सकती है। इससे सरकार को भी थोड़ा बहुत फ़ायदा है, क्योंकि अगर एग्ज़ाम डेट आगे बढ़ती है तो इससे पोस्ट में इंक्रीज होगा, अगर पोस्ट इंक्रीज होता तो ये वैकेंसी है इसी गवर्नमेंट के नाम हो जाएगी और हो सकता है कि पोस्ट इंक्रीज होने के बाद इसके फॉर्म भी वापस ओपन हो सकते हैं, जिससे कि टाइम कुछ ज़्यादा लगने की संभावना है। अगली जो डेट आएगी वो लगभग आपको 7 से 8 महीने बाद ही देखने को आराम से मिलेगी या उससे भी ज़्यादा टाइम बाद में देखने को मिलेगी। इसमें अब रहता है माई ओपिनियन, तो मेरे अनुसार डेट बढ़ने के जो चांस है वो सबसे ज़्यादा हो चुके हैं और 90 से ऊपर चले गए हैं चांस जो कि डेट बढ़ने के। पहले इसमें डेट बढ़ने के कम चांस थे, लेकिन अब जो आंदोलन और जो प्रक्रिया देखी जा रही है उसके अनुसार डेट बढ़ने की संभावना बहुत ज़्यादा हो गई है। लगातार आप चैनल पर बने रहिए, आपको आरपीएससी से जो update है वो लगातार इस चैनल पर मिलता रहेगा। साथ ही आंदोलन से संबंधित जानकारी भी आपको समय-समय पर पोस्ट के द्वारा इस चैनल पर मिलती रहेगी। साथ ही आपकी क्या राय है कि जो exam date है वो आगे बढ़ रही है या नहीं है। हाँ और ना में नीचे ज़रूर जवाब दें कि आगे बढ़ेगी या नहीं। अपना ओपिनियन नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, साथ ही अपने जो निश्चित सुझाव है वो नीचे ज़रूर लिखें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें जिससे कि आपको लगातार और लेटेस्ट अपडेट इस चैनल पर के माध्यम से मिलते रहे। धन्यवाद दोस्तों।